चमकीले नीले पत्थर की कीमत। एक शहर में बहुत ही ज्ञानी प्रतापी साधु महाराज आए हुए थे। बहुत से दीन दुखी परेशान लोग उनके पास उनकी कृपा दृष्टि पाने हेतु आने लगे। ऐसा ही एक दीन दुखी गरीब आदमी उनके पास आया और साधु महाराज से बोला, महाराज मैं बहुत ही गरीब हूँ, मेरे ऊपर कर्जा भी है, मैं बहुत ही परेशान हूँ, मुझ पर कुछ उपकार करें। साधु महाराज ने उसके एक चमकीला नीले रंग का पत्थर दिया और कहा कि यह कीमती पत्थर है, जाओ जितनी कीमत लगवा सको लगवा लो।
फल विक्रेता बोला, मुझे लगता है ये नीला शीशा है, महात्मा ने तुम्हें ऐसे ही दे दिया है। हाँ यह सुंदर और चमका चमकदार दिखता है, तुम मुझे दे दो, इसके मैं तुम्हें एक हज़ार रुपये दे दूँगा। वो आदमी निराश होकर अपने एक अन्य जान पहचान वाले के पास गया जो कि एक बर्तन का व्यापारी था। उसने उस व्यापारी को भी वो पत्थर दिखाया और उसने बेचने के लिए उसकी कीमत जाननी चाहिए। बर्तनों का व्यापारी बोला, यह पत्थर कोई विशेष रत्न है, मैं इसके तुम्हें एक दस हज़ार रुपये दे दूँगा। वह आदमी सोचने लगा कि इसकी कीमत और भी अधिक होगी और यह सोच वह वहाँ से चला आया। उस आदमी ने उस पत्थर को अब एक सुनार को दिया। सुनार ने उस पत्थर को ध्यान से देखा और बोला, ये काफ़ी कीमती है, मैं इसके तुम्हें एक लाख रुपए दे दूँगा। और आदमी अब समझ गया कि वह बहुत अमूल्य है। उसने सोचा क्यों ना मैं इसे हीरे के व्यापारी को दिखाऊं। यह सोच वो शहर के के सबसे बड़े हीरे के व्यापारी के पास गया। उस हीरे के व्यापारी ने जब उस पत्थर को देखा तो देखता रह गया। चौंकने वाले भाव उसके चेहरे पर दिखने लगे। उसने उस पत्थर को माथे से लगाया और का पूछा, तुम यह कहाँ से लाए हो? यह तो अमूल्य है, यदि मैं अपनी पूरी संपत्ति बेच दूँ तो, तो भी इसकी कीमत नहीं चुका सकता।